दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको घर पे दूध बनाने का तरीका बताने वाला हूँ। जिन लोगों को बाजार का मिल्क पसंद नहीं आता है वो इस दूध को अपने घर पे बना सकते हैं, क्योंकि इसमें बहुत ही ज़्यादा मात्रा में फाइबर और प्रोटिन है। जो लोग पतले दुबले हैं और अपना वजन तेजी से बढ़ाना चाहते हैं वो इस दूध को अपने घर पे बना के जरूर इस्तेमाल करें। इससे आपका वजन भी बहुत ही तेजी से बढ़ने वाला है। और दोस्तों, इस दूध को बनाने के लिए आपको बाजार से ज़्यादा सामान की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। सिर्फ आपको बाजार से एक ही चीज़ लानी होगी और इसके बाद आप इस दूध को आसानी से बना सकते हैं, बहुत ही ढेर सारा, बहुत ही कम पैसों में। तो दोस्तों, जिन लोगों का ये सवाल था कि सर हम मोटा होना चाहते हैं वो इस मिल्क का इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत ही आसान तरीके से ये बन जाएगा। और इसको बनाने के बाद आपको इसको कैसे इस्तेमाल करना है वो भी इस वीडियो में आपको सीखने को मिल जाएगा। चलिए मैं आपको बताता हूँ इस दूध को कैसे बनाना है। तो वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक शेयर जरूर करें। दोस्तों, इस दूध को बनाने के लिए सबसे पहले जो हमें पहली चीज चाहिए होगी वो है सोयाबीन। सिर्फ हमें सोयाबीन ही लेना है। अब इसको कैसे बनाना है आपको दूध को, वो बहुत ही ध्यान से समझिए, क्योंकि सोयाबीन का दूध बनाना बहुत ही आसान है, लेकिन सही तरीका ज्यादातर लोगों को पता नहीं होता है। तो यहाँ पर हमने पहाड़ी सोयाबीन लिया है। आपके घर के आसपास जो भी आपको सोयाबीन मिले वो आप ले लीजिए। इसके बाद इसमें जितना भी कूड़ा यानी कि जो भी आपको छोटे छोटे पत्थर या जो भी निकले वो आप इसको सफाई कर लीजिए। इसको अच्छी तरीके से आपको साफ कर लेना है। साफ करने के बाद अब क्या करना होगा, हमें इसे एक पूरी रात के लिए भिगो के रखना होगा। तो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, हम लेने वाले हैं दो कटोरी सोयाबीन। इसको हम पूरी रात के लिए भिगो के रखेंगे और इसके बाद फिर मैं आपको बताता हूँ कैसे आपको दूध बनाना है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमने इसे पूरी रात भिगो के रख दिया था और इसका पानी हमने अच्छी तरीके से निथार दिया है। पानी निथारने के बाद जैसे कि इसके ऊपर कुछ छिलके भी होते हैं तो इसके छिलकों का हमें इस्तेमाल नहीं करना है। तो हम क्या करेंगे, हाथ की मदद से हमें इसके सभी छिलकों को इस प्रकार से उतार लेना है। इस तरीके से जब आप मसलेंगे तो जितने भी इसके ऊपर छिलके होते हैं वो अच्छे तरीके से बाहर निकल आते हैं। तो चलिए हम भी फटाफट से सभी छिलकों को उतार लेते हैं। छिलकों को उतारने के बाद अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बिल्कुल क्लीन हो चुके हैं। अब हम क्या करेंगे, अब हम लेंगे एक मिक्सी का जार और मिक्सी के जार में हमें सभी सोयाबीन को डाल देना होगा। तो दोस्तों, आप अपने हिसाब से जितना भी मिल्क बनाना चाहते हैं उतना ही आप सोयाबीन ले सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, इसको ग्राइंड करने से पहले हम इसमें थोड़ा सा पानी भी मिला देंगे, क्योंकि ये बहुत ज्यादा गाढ़ा हो जाता है जब हम इसको जब हम इसको ग्राइंड करते हैं। तो यहाँ पर हम इसको ग्राइंड कर लेते हैं। जैसे कि आप देखेंगे दोस्तों, यहाँ पर हमने इसको ग्राइंड करने के लिए रख दिया था और ये अच्छी तरीके से ग्राइंड हो चुका है। आप देखेंगे इसका कितना ज्यादा गाढ़ा पेस्ट बना है। तो हम क्या करेंगे, अब हम इसे किसी एक बर्तन में लोड लेंगे। आपके पास जितना भी सोयाबीन है वो आप सबसे पहले इस तरीके से ग्राइंड कर लीजिए। इसके बाद हमें इसका दूध पकाना होगा, यानी कि इसका मिल्क बनाना होगा। इसके लिए हमने एक बड़े बर्तन में गैस पर रख दिया है इसको पकने के लिए। अब दोस्तों यहाँ पर हम क्या करेंगे, हमें इस, इसको बनाने के लिए कम से कम पंद्रह बीस मिनट का समय लगने वाला है। तो हम इसे तेज आंच पर रख देंगे और इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे, क्योंकि ये बहुत ज्यादा गाढ़ा है। अब हम क्या करेंगे, अब हम इसमें उबाल आने के लिए छोड़ देंगे। तो दोस्तों उबाल आने में दस पंद्रह मिनट लगते हैं। जैसे कि आप नॉर्मली दूध भी रखते हैं तो उसको भी उबाल आने में लगभग दस पंद्रह मिनट लग जाते हैं। चलिए अब हम इसमें उबाल आने के लिए छोड़ देते हैं। जैसे कि इसमें उबाल आना शुरू हो जाए और इसके ऊपर जैसे कि आप देखेंगे ये मोटा मोटा सा आपको ये पपड़ी टाइप की जमी हुई दिखाई दे रही है, झाग टाइप के, ये आपको इसके ऊपर से उतार के दूसरे बर्तन में निकाल लेने हैं, क्योंकि इसका इस्तेमाल आपको दूध बनाते समय बिल्कुल भी नहीं करना है। तो हम क्या करेंगे, इसके ऊपर के जो ये झाग हैं इसको निकाल के किसी एक बर्तन में अलग रख देंगे और इसके बाद हम जितने भी आ, मतलब ये दूध है इसको हम इसी तरीके से उबलने देंगे। तो जैसे कि आप देखेंगे उबलने के बाद दूध आधा हो चुका है। तो यहाँ पर आप लगभग पंद्रह बीस मिनट आप इसे उबालेंगे तो ये अच्छे तरीके से उबल जाता है। लेकिन झाग का आप ध्यान रखें, जितने भी इसके झाग है उसको आप निकाल देना है। अब झाग को निकालने के बाद अब हम क्या करेंगे, अब हम दूध को ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो हमारा जैसे कि आप देख सकते हैं दूध बिल्कुल ठंडा हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, अब हम इसे छानना होगा, क्योंकि छानने हमने पहले इसको नहीं छाना था क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा प्रोटीन और फाइबर होते हैं। अगर आप दूध को पहले से छान लेंगे, मतलब गर्म होने से पहले छान लेंगे, तो इसके फाइबर और जो प्रोटीन होते हैं वो खत्म हो जाते हैं। इसीलिए हम इसको बाद में छान रहे हैं, उबालने के बाद, ठंडा होने के बाद। अब हमने एक कपड़ा ले लिया है, आपके पास जितना बारीक कपड़ा होगा उतना ही अच्छा आपका दूध छनेगा। तो यहाँ पर हमने एक कपड़ा रखने के बाद बर्तन में दूध को हम अच्छी तरीके से छान लेंगे। तो यहाँ पर आप अच्छी तरीके से छान लें, जितना भी दूध होगा वो आसानी से निकल जाता है। यहाँ पर आप देखेंगे बिल्कुल गाढ़ा गाढ़ा हमारा दूध निकल के आ चुका है, जैसे कि बाजार में होता है। जो लोग दूध पीना पसंद नहीं करते हैं उनको भी ये दूध बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो यहाँ पर इसका जो सोयाबीन का बचा हुआ ये है, इसका हम इस्तेमाल नहीं करेंगे। हमारा जो दूध है सिर्फ बन के तैयार हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम इसको अलग रख देंगे और इसके बाद हमारा जो दूध है वो तैयार हो चुका है। अब आप क्या करिए, आप किसी एक बर्तन में दूध को इस प्रकार से लोट लीजिए। आप देख रहे होंगे दोस्तों, ये जैसे कि बाजार में आपको दूध बिकता है बिल्कुल उसी के दूध की तरह लग रहा होगा। अब आप इसमें चीनी मिलाकर, गुड़ मिलाकर या फिर मिश्री मिलाकर आसानी से पी सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी आपका दूध बनके तैयार हो चुका है। तो दोस्तों आपको ये मिल्क बनाने की रेसिपी कैसी लगी आप नीचे कमेंट्स करके जरूर बताएं। हमारे यूट्यूब चैनल।